पीपल्स पार्टी ने बिलावल भुटो की पेशियां मौशी बहरान से तवज्यों हटाने की कोशिश करार दे दी पार्टी रहनमाओं का मीडिया से बात करते हुए कहना था कि नैप को इसकी मर्जी के जवाब नहीं दे सकते सवाल नहीं ये किसी की खाहिशात हैं दस दफा पूछें जवाब एक ही होगा हकूमत का जाना टहर चुका है अब तो इतहादी भी इन्हें आहिस्ता आहिस्ता चोड़ रहे हैं हकूमत की नाकामियों से निकलने के लिए इस वक्त जो मौशी बहरान बढ़ता जा रहा है इनकी जमाद के अंदर जो क्रैक्स पड़ रहे हैं इनके जो इतहादी हैं इतहादी इनको छोड़ रहे हैं अब इस हकूमत का जाना ठहर गया है इन्होंने फाशिस्ट हतकंडे ही इस्तमाल करने हैं इनके पास और कोई रास्ता नहीं है ये तशदद का रास्ता अक्तियार करेंगे ये अदालतों में जैली केस डालेंगे आज आप सोशल मीडिया बंद करना चाहते हैं जो आपका सब्सक्राइब बड़ा हत्यार है पार बार ये तहरीरी जवाबाद आ चुके हैं पेशी भी सिप पीपल्स पार्टी घबराती नहीं अदालतों का हमेशा इतराम करती है और जितनी दफ़ा अदालत में बुलाना है पूरी पीपल्स पार्टी जो इसलामबाद में मौजूद होती है यहां होगी जहां भी बुलाना है हम मौजूद होंगे जब भी इस हकूमत की नलाइकी और नाकामियों को उजागर किया जाता है तो यह प्लिटिकल विक्टिमाइजेशन का एक सलसला नैप शुरू कर देता है